हेलो गाइस, तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोग कवर करेंगे स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चंस को, खेल कूद से संबंधित उन सभी प्रश्नों को कवर करेंगे। और देखिए टॉपिक वाइज जो हमने ये सेशन स्टार्ट किया है ये मंथली वाइज भी है। तो अक्टूबर मंथ में जितने भी खेल कूद से संबंधित प्रश्न हमारे बने हैं करंट अफेयर्स में, वो सारे एक साथ हम इस पर्टिकुलर सेशन में कवर करेंगे। तो अगर आपको ये टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स के सेशन अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंच ओपन 2020 में वुमेन सिंगल का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा ईगा स्वीटेक ने। तो फ्रेंच ओपन 2020 के वुमेन सिंगल का टाइटल जीत लिया है पोलैंड की टेनिस प्लेयर ईगा स्वीटेक ने। इन्होंने अमेरिकी टेनिस प्लेयर सोफिया केनिन को हरा करके ये खिताब जीता है। और आपको बता दूं कि मात्र 19 साल की ईगा स्वीटेक का ये पहला ग्रैंड स्लैम है और ये टूर्नामेंट जीतने वाली ये सबसे युवा खिलाड़ी भी बन गई है और इसी के साथ पोलैंड की पहली महिला खिलाड़ी भी बन गई है ये खिताब जीतने वाली। बाकी सोफिया केनिन, इन्होंने इस साल का जो स्टार्टिंग का ग्रैंड स्लैम था ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता था। नाओमी ओसाका ने यूएस ओपन में वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है, ये जापान से हैं। और ईगा स्वीटेक याद रखना ये पोलैंड से हैं। फिर है 2020 में जो फ्रेंच ओपन हुआ उसमें मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? तो आंसर होगा राफेल नडाल ने। ये स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं, एक तो ये आप याद रखो। और अभी इन्होंने 2020 का जो फ्रेंच ओपन हुआ उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीत लिया है। अच्छा, इन्होंने किसको हराया? सर्बिया के नोवाक जोकोविच को हराया। और अगर मैं आपसे पूछूं फ्रेंच ओपन में वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पहले, तो आंसर होगा ईगा स्वीटेक ने। और ये भी याद रखो कि वो कहां से है, वो पोलैंड से है। अच्छा, मैंने अभी आपसे क्या कहा, राफेल नडाल ने किसको हराया? नोवाक जोकोविच को हराया, जो कि सर्बिया के टेनिस प्लेयर है। फिर है हाल ही में किसने ईफेल ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीत लिए है? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन ने। ये ब्रिटेन से हैं वैसे तो, और मर्सिडीज के ये ड्राइवर हैं, और अभी इन्होंने ईफेल ग्रैंड प्रिक्स 2020 रेस को जीत लिया है। सेकंड नंबर पे है मैक्स वर्स्टैपन, जो कि नीदरलैंड से हैं और रेड बुल के ड्राइवर हैं। थर्ड पे है डैनियल रिकार्डो, ये ऑस्ट्रेलिया से हैं और रेनॉल्ट के ड्राइवर हैं। अच्छा, अभी तक जितनी भी फार्मूला वन रेस हुई है, वैसे तो डेली करंट अफेयर्स वाले लेक्चर में मैं आपको हर बार रिवाइज कराता हूँ, यहाँ पे भी मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ, ध्यान से सुनो। सबसे पहले जो ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स हुई थी वो वोल्टेरी बोटास ने जीती थी। उसके बाद जो स्टायरिन ग्रैंड प्रिक्स हुई, हंगरी ग्रैंड प्रिक्स हुई, ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स हुई, बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स हुई, स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स हुई, ये सब जीती है लुइस हैमिल्टन ने। फिर हुई थी इटालियन ग्रैंड प्रिक्स, वो पियरे गैसली ने जीती थी। फिर F one seventieth anniversary grand prix वो मैक्स वर्स्टैपन ने जीती। और उसके बाद F one Tuscan grand prix भी हुई थी, वो तो लुइस हैमिल्टन ने जीती थी। फिर है डेनमार्क ओपन में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा नोजोमी ओकुहारा ने। तो जापान के बैडमिंटन प्लेयर हैं ये नोजोमी ओकुहारा, और अभी इन्होंने वुमेन सिंगल में तीन बार की वर्ल्ड चैंपियन कैरोलिन मारिन को हरा करके डेनमार्क ओपन का खिताब जीत लिया। इसमें वुमेन सिंगल टाइटल जीता इन्होंने। बाकी देखो ये कंफ्यूज मत होना, ये तो नोजोमी ओकुहारा है जो कि जापान की बैडमिंटन प्लेयर है, और ये नाओमी ओसाका, मिलता जुलता नाम लगता है ना, नाओमी ओसाका, ये भी जापान से हैं लेकिन जापान की ये टेनिस प्लेयर है। चलो आपके लिए प्रश्न, अभी नाओमी ओसाका ने आ, कौन सा ग्रैंड स्लैम जीता था, ये आपको बताना है। किस ग्रैंड स्लैम में इन्होंने वुमेन सिंगल का टाइटल जीता था? फ्रेंच ओपन में या यूएस ओपन में या विंबलडन में या ऑस्ट्रेलियन ओपन में, बताओ। फिर अभी किसने डेनमार्क ओपन 2020 में मेन सिंगल का टाइटल जीता? तो आंसर होगा एंडर्स एंटोनसेन ने। तो डेनमार्क के ही बैडमिंटन प्लेयर हैं ये एंडर्स एंटोनसेन, और इन्होंने रेसमस जेमके को हरा करके मेन सिंगल का टाइटल जीत लिया। और वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? पीछे ही पड़ा है, नोजोमी ओकुहारा ने, जापान से है वो। बाकी राफेल नडाल, ये तो टेनिस प्लेयर हैं स्पेन के, इस साल का फ्रेंच ओपन हुआ था उसमें मेन सिंगल का टाइटल जीता। और ईगा स्वीटेक फ्रेंच ओपन में ही वुमेन सिंगल का टाइटल जीता, ये पोलैंड की टेनिस प्लेयर है। हाल ही में किसने पुर्तगाल ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीत ली है? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन ने। लुइस हैमिल्टन ये ब्रिटेन से हैं और ये मर्सिडीज के ड्राइवर हैं, और अभी इन्होंने ही पुर्तगाल ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीत लिया है। ये इनके करियर की बयानवीं जीत है, 92 नंबर की जीत है। और इसी के साथ इन्होंने जर्मन के माइकल शूमाकर के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। उनके नाम 91 जीत थी और लुइस हैमिल्टन इन्होंने 92 रेस को जीत लिया है और रिकॉर्ड बना दिया। अभी आपको याद होगा लुइस हैमिल्टन ये एलजी के भी ब्रांड एम्बेसडर बने थे। बाकी मैं आपको कई बार बता चुका हूं अभी तक जितनी भी ग्रैंड प्रिक्स हुई है 2020 में वो किस किस ने जीती है, तो अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है किसने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में महेंद्र सिंह धोनी का विकेट कीपिंग का रिकॉर्ड तोड़ दिया? तो आंसर होगा एलिसा हेली। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेटर और विकेट कीपर है यह एलिसा हेली, और इन्होंने भारत के लिए 98 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में महेंद्र सिंह धोनी ने जो 91 विकेट लेकर के most dismissal by wicket keeper का जो रिकॉर्ड बनाया था उसको तोड़ दिया इन्होंने। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के लिए 114 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेले और 92 विकेट के साथ महेंद्र सिंह धोनी का रिकॉर्ड तोड़ दिया। बाकी ड्वेन ब्रेवो वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर हैं और अभी ये S B O T O P sports book के ब्रांड एम्बेसडर बनने वाले पहले क्रिकेटर बने। बेन स्टोक्स इंग्लैंड के कप्तान है ये और अभी टेस्ट मैचों में 4000 रन और 150 विकेट लेने वाले दूसरे सबसे तेज ऑलराउंडर बने थे ये। बाकी मुथैया मुरलीधरन, अभी विजडन ने श्रीलंका के जो ये मुथैया मुरलीधरन है इनको ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी चुना था। सेकंड नंबर पे तो रविंद्र जडेजा थे, याद होगा आपको। फिर अगला प्रश्न है, अभी आईपीएल में 5000 रन पूरे करने वाले तीसरे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो आंसर होगा रोहित शर्मा। तो रोहित शर्मा ने अभी आईपीएल में, आईपीएल जो अभी तेरहवां संस्करण इसका यूएई में।
उसमें 5000 रन पूरे कर लिए इन्होंने और रोहित शर्मा ये मुकाम हासिल करने वाले दुनिया के तीसरे नंबर के खिलाड़ी बन गए हैं। ये मुंबई इंडियंस के कप्तान हैं और इस आईपीएल में रोहित शर्मा ने किंग्स 11 पंजाब के खिलाफ खेलते हुए ये मुकाम हासिल किया है। हमने कहा दुनिया के तीसरे खिलाड़ी बन गए ऐसा करने वाले। पहले दो कौन थे? विराट कोहली और सुरेश रैना। और आईपीएल से दो क्वेश्चन मैंने आपको अभी और बताए थे। आईपीएल में एक ही टीम के लिए 100 मैचेस जीतने का रिकॉर्ड बनाया महेंद्र सिंह धोनी ने और अली खान आईपीएल लीग में शामिल होने वाले अभी पहले अमेरिकी खिलाड़ी बने हैं ये। ये नाम भी याद रखो। फिर एक कौन सा शहर 2023 में वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा साउथ अफ्रीका का डरबन। और ये डरबन दक्षिण अफ्रीका का पहला शहर होगा इस टूर्नामेंट की मेजबानी करने वाला। अच्छा, जब भी टेबल टेनिस की बात आती है मैं आपको एक नाम हमेशा बताता हूँ। कौन सा नाम? अभी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार बांटे गए थे पाँच खिलाड़ियों को, तो उसमें एक टेबल टेनिस प्लेयर भी थी और उन टेबल टेनिस प्लेयर का नाम था मणिका बत्रा, तो वो भी आप याद रखना। फिर अभी अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप को किसने जीता? तो आंसर होगा यशविनी देसवाल ने और विष्णु शिवराज पांडियन ने। अब दोनों में अंतर क्या है? देखो, एक तो ये याद रखो, ये जो इंटरनेशनल ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप है ये इसका पांचवा संस्करण था और इसमें अगर बात करेंगे 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड जीता है विष्णु शिवराज पांडियन ने, जबकि 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड जीता है यशविनी देसवाल ने। तो ये अंतर है, एक ने राइफल में और एक ने पिस्टल में जीता है। और आपसे प्रश्न में कोई पर्टिकुलर नहीं कहा जा रहा है कि 10 मीटर एयर पिस्टल में किसने जीता या 10 मीटर एयर राइफल में किसने प्रतियोगिता जीती, सिंपल सा पूछा गया तो इसके आंसर दोनों ही होंगे। बात समझ में आ रही है? फिर अभी किसने chess dot com two thousand twenty championship को जीता? तो आंसर होगा निहाल सरीन ने। तो शतरंज में युवा भारतीय खिलाड़ी है ये निहाल सरीन और अभी इन्होंने ही चेन्नई में जो चेस डॉट कॉम की 2020 जूनियर स्पीड ऑनलाइन चैंपियनशिप हुई थी उसको जीत लिया। बाकी पी इनियन आप जानते होंगे, world open online chess tournament को जीता था। कोनेरू हम्पी या आंध्र प्रदेश से हैं और world women rapid chess championship जीती थी इन्होंने और ये खिताब जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी थी। जी आकाश, ये तो आपके सिक्सटी सिक्स नंबर के ग्रैंड मास्टर हैं, तमिलनाडु से हैं ये। अच्छा, वर्ल्ड चेस डे कब मनाते हैं अपन? 20 जुलाई को, याद रखना। फिर हाल ही में किसने नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन चैंपियनशिप 2020 को जीत लिया? तो आंसर होगा लॉस एंजलिस लेकर्स ने। तो अभी लॉस एंजलिस लेकर्स ने मियामी हीट को हरा करके 2020 की नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन चैंपियनशिप को जीत लिया है और इस तरीके से ये लॉस एंजलिस लेकर्स की सत्तरवीं जीत है, सेवनटीन्थ। इसमें लेकर्स के लेब्रॉन जेम्स को उनके करियर में चौथी बार national basketball association final most valuable player का खिताब दिया गया।
फिर अभी टी ट्वेंटी में दस हजार रन बनाने वाले एशिया के पहले बल्लेबाज कौन बन गए? तो आंसर होगा शोएब मलिक। पाकिस्तानी बल्लेबाज हैं ये शोएब मलिक और अभी टी ट्वेंटी में दस हजार रन बनाने वाले ये एशिया के तो पहले बल्लेबाज बने हैं। दुनिया में बात करेंगे तो दुनिया में ये कारनामा करने वाले ये तीसरे बल्लेबाज हैं। इनसे पहले दो कौन रह चुके हैं, एक तो क्रिस गेल और किरोन पोलार्ड। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है world athletics half marathon championship में किसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? तो आंसर होगा पेरेस जेपचिरचिर ने। तो अभी केन्या के खिलाड़ी हैं ये पेरेस जेपचिरचिर और इन्होंने पोलैंड में चल रही world athletics half marathon championship में एक घंटा पांच मिनट सोलह सेकंड में दौड़ पूरी करके महिलाओं के अर्ध मैराथन में अपना ही वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़कर एक नया रिकॉर्ड बना दिया। क्या नाम है? पेरेस जेपचिरचिर। बाकी मारिके लुकास रेजिने वर्ल्ड अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 जीता और ये पुरस्कार जीतने वाली सबसे कम उम्र की लेखक बनी है, नीदरलैंड से। बाकी कॉन्स्टेंटिना डीटा ये रोमानिया से हैं और world athletics half marathon championship डाइनिया 2020 के लिए एम्बेसडर नामित किया गया इनको। और David Attenborough Indira Gandhi peace prize मिला इनको। फिर है अभी 200 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी। तो अभी महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल के इतिहास में 200 मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। अभी 19 अक्टूबर की बात है, अभी राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ चेन्नई सुपर किंग के मैच में कप्तान ने ये व्यक्तिगत रिकॉर्ड बनाया। बाकी महेंद्र सिंह धोनी से एक पॉइंट आपको याद होगा कि आईपीएल में 100 मैच जीतने वाले ये पहले कप्तान बने थे, चेन्नई सुपर किंग के कप्तान है ये। और एक और क्वेश्चन मैंने आपको बताया था आईपीएल से कि अभी आईपीएल में शामिल होने वाले पहले अमेरिकी खिलाड़ी बने थे कौन? अली खान। किस टीम में? कोलकाता नाइट राइडर्स में जुड़े ये। और गाइज अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसे लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि देखिए आप लोगों की शेयरिंग ही, आप लोगों का सपोर्ट ही हमें मोटिवेट करेगा इस तरह के अच्छे अच्छे सेशन को लेकर के आने में। अब देखिए हमने तो बना दिया जी सेशन, अब देखना यह है कि आप लोगों का कितना सपोर्ट मिल पाता है। तो प्लीज इसे शेयर जरूर करना और लाइक करना मत भूलना। Thank you guys.